Like the video, subscribe to the channel and press the bell icon for latest video updates.
Hello दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त एक हेयर पैक लेके आई हूँ, एक हेयर सेरम आप बोल सकते हो, जिसको आपको आफ्टर वॉश यूज़ करना है, यानी कि बाल धोने के बाद यूज़ करना। सबसे पहले इसका कलर देख लीजिए, कितना जेट ब्लैक है ना। तो ये आपके बालों में, धुले हुए बालों में आराम से आप इसको लगा के रख सकते हो और चाहो तो सेम डे वॉश कर सकते हो तीन से चार घंटे के बाद, या फिर नेक्स्ट डे भी वॉश कर सकते हो। तो सबसे पहले चलते हैं वीडियो पे, देखते हैं कैसे बनाना है इसको। तो इसके लिए हमने सबसे पहले जो चीज़ ली है वो है लोहे की कढ़ाई। लोहे की कढ़ाई ली है और इसमें मैं डाल रही हूँ एक गिलास पानी। एक से डेढ़ गिलास पानी मुझे डालनी है। अगर आपका बाल लंबा है और या फिर आपके बाल छोटे हैं तो आप पानी ऊपर नीचे कर सकते हैं। और इसमें सबसे पहला जो चीज़ है वो है मीठी नीम, यानी कि कड़ी पत्ता जिसको बोलते हैं वो। तो यहाँ पे मैंने एक हैंडफुल, आप एक कटोरी भी बोल सकते हैं, करी पत्ता डाल दिया है। और करी पत्ता बालों को काला करने में कितना हेल्प करता है आप सब जानते हैं, और बहुत ब्यूटीफुल और बालों को ग्रोथ बहुत अच्छा देता है। तो इस तरह से अगर आप यूज़ करोगे तो मैं डेफिनेटली बोलती हूँ, गारंटी लेती हूँ इस चीज़ की कि आपके बाल जो हैं, बालों की जो प्रॉब्लम है वो जल्द ही सॉल्व होने वाली है। तो इस तरह से मैंने करी पत्ता डाल दिया है। अब जो दूसरी चीज़ है वो है, इसमें हम डाल रहे हैं आंवला पाउडर। जी हाँ, आंवला पाउडर मैं यहाँ पे दो चम्मच डाल रही हूँ। और आंवला पाउडर आप जानते हैं कि रिच इन विटामिन सी है, बालों को काला करने में कितना मदद करता है। और साथ ही और बाकी सब चीज़ों के साथ अगर इस तरह से इसको यूज़ किया जाए तो बालों का जो कालापन है वो हमेशा बरकरार रहेगा। इसके साथ हम यहाँ पे कलौंजी का पाउडर डाल रहे हैं। एक चम्मच मैंने कलौंजी सीड्स का पाउडर बना दिया है, वो डाल दिया। साथ ही एक चम्मच हमने मेथी दाना डाला है। इन सबको बॉईल करना है। और इसके बाद जो हमारा लास्ट और मेन इंग्रेडिएंट है वो है हमारी चाय पत्ती। चाय पत्ती हम इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि बहुत ही अच्छा कलर आता है। चाय पत्ती में एक बहुत ही ज़बरदस्त कलर देता है। उसके अंदर बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो हमारे बालों पे बहुत ही अच्छी रंगत चढ़ाते हैं। इस चीज़ को आपको अच्छे से सिम पे बॉईल करना है। करीबन दस से पंद्रह मिनट तक मैंने इसको उबाला था, बहुत ही धीमी आंच पे। एक बार थोड़ा मैंने मीडियम आंच किया था ताकि ये अच्छे से बराबर से बॉईल हो जाए। और उसके बाद मैंने आंच को बिल्कुल धीमी कर दिया। ये देखिए, जब आंच मैंने तेज कर रहा था, यानी कि मीडियम कर रहा था, तो बिल्कुल इस तरह से बॉईल हो रहा था। उसके बाद मैंने धीरे धीरे आंच को सिम कर दिया और सिम पे मैंने पंद्रह मिनट इसे पकाया था ताकि जितना भी गुडनेस है सारी चीज़ों का, कड़ी पत्ता, आंवला, मेथी, सारी चीज़ों का, चाय पत्ती का एक ज़बरदस्त कलर आ जाए।
तो इस तरह से मैंने सिम पे इसको छोड़ दिया था। आपको मैं दिखाती हूँ ओवरनाइट रखने के बाद कितना अच्छा कलर आता है। ये देखिए नेक्स्ट डे का मैं आपको दिखा रही हूँ लुक कि बहुत ही ज़बरदस्त है गाइस, और इतना ब्यूटीफुल कलर आता है ना, मतलब आप इसको अपने बाल पे वॉश किए हुए बाल पे आप इसको, इससे बालों को धोना है एक्चुअली, इससे आप बालों को धो लीजिए और फिर बालों को टाई कर लीजिए ऊपर की तरफ और छोड़ दीजिए तीन से चार घंटे तक आप छोड़ दीजिए, या फिर आप धो के उसको बाद किसी चीज़ से, पुराने कपड़े से पोंछ डालिए और छोड़ दीजिए। नेक्स्ट डे आप वॉश कर सकते हैं, या सेम डे आप रात में तेल लगा लीजिए और नेक्स्ट डे इसको नो शैम्पू से वॉश कर लीजिए, बहुत ही अच्छा कलर आएगा। मैंने इसको बालों में लगाया, उसके बाद मैंने इसको वॉश नहीं किया, पानी से भी नहीं किया। अगर आपको लगता है कि आपको लगाने के एक दो घंटे बाद आपको एक वॉश की ज़रूरत है, आपके बाल टाइट हो रहे हैं यानी कि हार्ड हो रहे हैं, तो आप एक काम करिएगा, लगा लीजिए पूरे बालों पे और उसके बाद आप एक काम कीजिएगा, दो से तीन घंटे बाद या चार घंटे बाद आप उसको नॉर्मल वाटर से धो लीजिए और उसके बाद आप नेक्स्ट डे शैम्पू कीजिएगा। सेम डे आप चाहे तो रात में तेल लगाइएगा, इससे क्या होगा, कलर लॉक हो जाएगा। और ये जो मैं, मैंने जो तरीका बताया ना, गर्मियों में बहुत ही अच्छा है। आप इसको अपने बालों में लगाओगे तो आप फील करोगे एक ठंडक आपको महसूस होगी और बहुत अच्छा इफेक्ट आपको लगेगा। आप जब भी इसको ट्राई करो, मैं तो बोलती हूँ वीक में आप दो से बा, दो बार कम से कम इस चीज़ को ट्राई करो। मैंने भी इसको ट्राई किया है, मैंने इसको पिछले दो तीन वीक से मैं इसको ट्राई कर रही हूँ और बहुत अच्छा कलर आता है। अगर आपके बाल काले नहीं आपको करने हैं, आपके बाल सफ़ेद नहीं है, फिर भी आप इस चीज़ को लगा सकते हो। आपके जो बालों में जो ग्रोथ है वो दुगनी तेज़ी से होगा और बाल बहुत सिल्की एंड सॉफ्ट हो जाते हैं। तो मैं तो इसको लगा के ओवरनाइट रख देती हूँ, नेक्स्ट डे इसको बाल धोती हूँ और फिर आ, मैं इस रिपीट करती हूँ वीक में, मतलब अल्टरनेट तीन से चार दिन के बाद फिर इसको रिपीट करती हूँ, तो बहुत अच्छा ज़बरदस्त कलर आता है। आपको भी अगर सफ़ेद बालों की ये इशू है तो मेरे इस वीडियो को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर आपको पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा और साथ ही वो बगल में जो बेल आइकन होता है ना उसको प्रेस करके उस पर ऑल होते हैं ना उसको आप क्लिक कर दीजिएगा ताकि आपको मेरी नोटिफिकेशन हमेशा ही हमेशा मिले। बहुत लोगों को नोटिफिकेशन नहीं मिलती, इसलिए मुझे ये बताना बहुत ज़रूरी था कि आप ऑल प्रेस कीजिएगा। और अगर आप सब्सक्राइब किए हुए हैं और आपको नोटिफिकेशन नहीं मिल रही है तो प्लीज़ वापस से जाके आप उसको अनसब्सक्राइब करके सब्सक्राइब कीजिएगा। तो बिल्कुल इस तरह से आपको भी अपने बालों में यूज़ करना है। नीचे आप एक वेसल रख लीजिए और ऊपर से वाटर डालिए जो आपने सोल्यूशन बनाया है।